राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। पिछले वीडियो में बच्चों मैंने आपको Flower Decoration के बारे में पूरी अच्छी तरह से पढ़ाया है। आज की इस वीडियो में उनसे संबंधित कुछ प्रश्नों को पूछ रही हूँ और ये देखती हूँ कितने बच्चों ने सही तरीके से प्रश्नों का जवाब दिया है। और इसका आंसर मैं अभी नहीं बताऊंगी, इसका आंसर मैं बताऊंगी आपको कहाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स कैसे देखोगे जा करके, या आप किसी और से पूछ लेना। चैनल आप निका-, नीचे निकालोगे ना तो वहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा, वहाँ पर मैं आपका आंसर लिख दूंगी। तो चलो मैं प्रश्न बिना समय गंवाए हुए कुछ प्रश्नों को पूछती हूँ, जवाब देना आप। पहला प्रश्न है, पुष्प सज्जा को एक स्वतंत्र कला के रूप में अपनाने एवं मान्यता दिलाने का श्रेय जाता है। प्रश्न क्या है, ध्यान से सुनो। पुष्प सज्जा को एक स्वतंत्र कला के रूप में अपनाने एवं मान्यता दिलाने का श्रेय जाता है। ऑप्शन आपके पास चार, जापानियों को, भारतीयों को, रूसियों को या चीनियों को। मैंने पिछले वीडियो में डिटेल्स बताया हुआ है, तो अब आप इसका जवाब देंगे, मैं जवाब अभी नहीं दूंगी, थोड़ा मेंटल एक्सरसाइज करो, ठीक है। दूसरा प्रश्न आपका, पुष्प सज्जा का प्रारंभ हुआ, प्रारंभ हुआ पुष्प सज्जा का, फिर से प्रश्न सुनो, पुष्प सज्जा का प्रारंभ हुआ पांचवीं सदी में, छठी सदी में, सातवीं सदी में या ग्यारहवीं सदी में? क्या करेक्ट आंसर है? करेक्ट आंसर बताओ। चलो तीसरा प्रश्न, पूर्वी देशों में पुष्प सज्जा का श्रेय जाता है। पूर्वी देशों में पुष्प सज्जा का, पुष्प सज्जा के विकास का श्रेय जाता है, मतलब किसने पुष्प सज्जा को इतना ज़्यादा आगे बढ़ाया पूर्वी देशों में? पहला ऑप्शन साधु संतों ने, दूसरा राजदरबारियों ने, तीसरा होटल वालों ने और चौथा इनमें से कोई नहीं। पूर्वी देशों में सबसे पहले पुष्प सज्जा का विकास का श्रेय जाता है किसका? ये आंसर मैं पूछ रही हूँ, ठीक है। मैं जब पढ़ाई हूँ वीडियो, वीडियो में तो मैंने पूरे डिटेल्स आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पुष्प सज्जा से बोध होता है, पुष्प सज्जा से बोध होता है किसका? जीवन की क्षणभंगुरता का, निरसता का। पहला जीवन की क्षणभंगुरता का, दूसरा निरसता का, तीसरा निराशा का, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। फिर से प्रश्न पूछो, पुष्प सज्जा से बोध होता है जीवन की क्षणभंगुरता का, दूसरा निरसता का, तीसरा निराशा का और चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत इजी क्वेश्चन है, जो व्यक्ति नहीं पढ़ा है वो भी इसका आंसर दे देगा, और अगर आपने वीडियो देखा है तो हंड्रेड परसेंट आप इसका आंसर दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पुष्प सज्जा के नियम हैं, Flower Decoration के नियम है। पहला, ये मैंने वीडियो में बताई हुआ अच्छी तरीके से, उसी से संबंधित प्रश्न है। पहला है स्थान का नियम, दूसरा है सरलता का नियम, तीसरा है टहनी लगाने का नियम और चौथा है उपरोक्त सभी। Which one is the correct answer? इनमें से कौन आंसर सही है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा, जहां फूलों की कमी हो, ठीक है, जहां फूलों की कमी हो और पुष्प सज्जा में कठिनाई आ रही हो, फ्लावर भी आपके पास कम है, तो आप सोचोगे मैं कैसे करूं, वहां के लिए, उस स्थान के लिए कौन सी उपयुक्त पुष्प सज्जा है जहां पर फूलों की कमी है और पुष्प सज्जा में, पुष्प सज्जा को करने में कठिनाई आ रही है, वहाँ के लिए कौन सी सज्जा उपयुक्त है? पहला त्रिभुजाकार, दूसरा मोरीबाना, तीसरा इकेबाना और चौथा सामूहिक पुष्प सज्जा। क्वेश्चन फिर से बोल देती हूँ, जहाँ फूलों की कमी हो और पुष्प सज्जा करने में कठिनाई आ रही हो, वहाँ पुष्प सज्जा करने का बेहतर विकल्प है पहला त्रिभुजाकार, दूसरा मोरीबाना, तीसरा इकेबाना और चौथा सामूहिक पुष्प सज्जा। Which one is the correct answer? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछती हूँ। जापानी पुष्प सज्जा की सबसे प्रचलित शैली है, ये अक्सर सबको आता होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, चलते फिरते भी आप इसका जवाब दे दोगे। जापानी पुष्प सज्जा की सबसे प्रचलित शैली है कौन सी? इकेबाना, मोरीबाना, नाजीरे या इनमें से कोई नहीं?
फिर से सुनो, जापानी पुष्प सज्जा की सबसे प्रचलित शैली है इकेबाना, मोरीबाना, नाजिरे या इनमें से कोई नहीं। सबसे प्रचलित, सबसे प्रचलित शैली है आपकी, उससे संबंधित मैंने प्रश्न पूछा है, मैं तो आंसर बताने जा रही थी, आंसर नहीं बताऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनो, समूहीकृत पुष्प सज्जा के लिए फूलदान का आकार होना चाहिए। समूहीकृत ग्रुप में अगर हम Flower Decoration करेंगे तो फूलदान का आकार किस प्रकार का होना चाहिए? बड़ा और ऊंचा, छोटा और चपटा, त्रिभुजाकार या इनमें से कोई नहीं। क्या करेक्ट आंसर है? समूहीकृत करना है तो बोलो, मालूम है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है लघु पुष्प सज्जा के लिए, अगर छोटा पुष्प सज्जा करना है, लघु पुष्प सज्जा के लिए फूलदान होना चाहिए। लघु पुष्प सज्जा के लिए फूलदान होना चाहिए कैसा? छोटा, दूसरा चपटा, तीसरा लंबा, चौथा बड़ा। करेक्ट आंसर क्या है? इसमें एक से भी ज़्यादा करेक्ट आंसर हो सकते हैं, एक से भी ज़्यादा करेक्ट आंसर हो सकते हैं। ये मैंने ट्रिक बता दी है, कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। चलो और एक दसवां प्रश्न पूछ रही हूँ आपसे, लघु पुष्प सज्जा की लंबाई सामान्यतः रखी जाती है, है ना? एक लघु पुष्प सज्जा की लंबाई सामान्यतः रखी जाती है, इंच में है नौ से दस इंच, साढ़े चार से साढ़े पाँच इंच दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है आठ से साढ़े नौ इंच और चौथा ऑप्शन है बारह से चौदह इंच। क्या है करेक्ट आंसर बताओ? लघु पुष्प सज्जा की, मैं फिर से प्रश्न बोल रही हूँ, कई बच्चे कहेंगे मैडम आप लिख करके बोर्ड में बताइए, बेटा बहुत टाइम लगता है, इतना टाइम मैं आपको नहीं दे पाऊँगी, मेरे पास भी इतना समय नहीं रहता है, तो मैं अभी बता रही हूँ आपको। लघु पुष्प सज्जा की लंबाई सामान्यतः रखी जाती है कितनी? नौ से दस इंच, साढ़े चार से साढ़े पाँच इंच, आठ से साढ़े नौ इंच या बारह से चौदह इंच। स्टैंडर्ड कितना रखा जाता है, ये प्रश्न पूछ रही हूँ।
बोलो। तो आज मैंने आपको पुष्प सज्जा से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको बताए। और ये मत सोचना कि मैडम कोई किताब लेंगी, प्रैक्टिस सेट निकालेंगी, उसमें से चार क्वेश्चंस आपको देंगी, नहीं। मैडम जो पढ़ाती है उससे कंसेप्ट जो आपको देती है उससे संबंधित आपको प्रश्न देते हैं। बिल्कुल डिफरेंट आपको प्रश्न मिलेगा, वो प्रश्न आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा जो आपको कहीं किताब में है, TGT, PGT या NET की किताब से मैंने ले आया क्वेश्चंस वगैरह उससे आपको दे रही हूँ। और ऐसा करने से आप क्वेश्चन तो रट लोगे, लाख क्वेश्चन रट, रट लोगे, पचास हज़ार क्वेश्चन रट लोगे, जरूरी नहीं कि उसमें से क्वेश्चंस आपके आए और एज सच क्वेश्चंस आए। क्वेश्चन तो घुमा फिरा के दिए जाते हैं और वहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो चलो, मैं आज जो मैंने क्वेश्चंस पूछा है उसको यहीं पर अपने शब्दों को विराम देती हूँ। फिर मिलती हूँ मैं अगले वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए आप तैयार रहना, सारी वीडियो देख करके, सारी पढ़ाई करके, सारी बुक्स देख करके, है ना। फिर मिलते हैं बेटा अगले वीडियो में। Okay, bye.